नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर और मेरा नाम है चंदन। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करके आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। दोस्तों अगर आपकी वेबसाइट में ये लिखा यहाँ पे आ रहा है कि देयर हैज़ बीन ये critical error on this website, तो आप दोस्तों इस प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। इसमें आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपकी वेबसाइट का कोई भी डाटा यहाँ पे दोस्तों लॉस नहीं होता है। दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है हमारी plugin से। हमारे plugin में दोस्तों कुछ जो चीज़ें होती हैं वो क्रैक हो जाती हैं, अंदर से उनकी जो फाइल्स होते हैं वो मिस हो जाते हैं। तो हमें ये सब दोस्तों यहाँ पे सही करना होता है। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ता है कि अपना सी पैनल का एक्सेस आपके पास होना चाहिए। दोस्तों जब आप यहाँ पे सी पैनल का एक्सेस आपके पास होगा तभी आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे ठीक कर पाएंगे। दोस्तों अगर आपकी वेबसाइट में ये लिखा नहीं आ रहा है, सिर्फ ये लिखा आ रहा है, तो भी दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे ठीक कर पाएंगे। आपको क्या करना पड़ता है दोस्तों, यहाँ पे सिंपली अपना सी पैनल में जाना होता है। सी पैनल में जाके बाद दोस्तों आपको अपनी वेबसाइट के सारे प्लगइन्स को वहाँ पे Deactivate करना होता है। उसके बाद दोस्तों हम क्या कर पाएंगे कि अपना WordPress को हम लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों हमें वहाँ पे एक एक करके plugin को एक्टिवेट करना होता है। और दोस्तों हमें जिस plugin में प्रॉब्लम आती है उस plugin को हम क्या करते हैं वहाँ से डिलीट कर देंगे। तो हमें कौन सी plugin में प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे लिखा कि हेडर फुटर एलिमेंटर, जो हमारा एलिमेंटर का plugin है उस plugin में हमारी प्रॉब्लम है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि दोस्तों आपकी अगर आपके पास वेबसाइट है तो ये प्रॉब्लम दोस्तों कभी ना कभी आ सकती है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि सी पैनल को आपको लॉगिन करना है, ठीक है। सी पैनल में आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे लिखा है P S P my admin, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, जो भी आपका डेटाबेस है, अगर आपके सर्वर पे यहाँ पे मल्टीपल वेबसाइट है, ठीक है, मल्टीपल वेबसाइट पॉइंट है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले अपने जो आपका डेटाबेस होता है उस डेटाबेस को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। तो इस पे एक ही है तो मैं यहाँ पे इस डेटाबेस पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे डब्ल्यू पी ऑप्शन करके आएगा, आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी ऑप्शन पे क्लिक करना है। और डब्ल्यू पी ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे होगा 50 या 25 होगा, ठीक है, तो आपको यहाँ पे 500 कर देना है, ठीक है। ये सब आपको करना है। यहाँ पे ये सब करने के बाद दोस्तों आपको इस लाइन में, इस लाइन में आपको ढूंढना है एक्टिवेट plugin. तो यहाँ पे दोस्तों ये 500 के अराउंड होगा, तो हम इतना ढूंढ नहीं सकते। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली कंट्रोल एफ करना है और यहाँ पे लिखना है plugin. यहाँ पे plugin लिखने के बाद दोस्तों हमें यहाँ दिख रहा है कि हमारा plugin कहाँ कहाँ पे है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे मिल गया कि एक्टिव plugin करके। तो आपको एक्टिव प्लगइन्स पे यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है और एडिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है इसको दोस्तों आपको कंट्रोल ए करना है और यहाँ से कंट्रोल सी करके इसे कहीं आपको सेव कर देना है।
नोट पैड पे आपको सेव करके इसे रख देना है, ठीक है। और यहाँ से इसे डिलीट आपको कर देना है। डिलीट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे गो कर देना है, ठीक है। हमारे जितने भी प्लगइन्स है वहाँ पे क्या हो गए, सारे प्लगइन्स Deactivate हो गए हैं। अब हमारी वेबसाइट यहाँ पे चलने लग जाएगी, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी एक प्रॉब्लम और आपको सही करनी होती है, तो वो भी आपको मैं बता देता हूँ। अब मैं इसे रिफ्रेश करूँगा। रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों हमारे जो ये वेबसाइट है इसका पूरा स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग हो जाएगा। क्योंकि अलग क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों हमने जितने भी प्लगइन्स थे सारे प्लगइन्स हमने Deactivate कर दिया। तो Deactivate करने से हमारे जो वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर था, जो डिज़ाइन था, थोड़ा सा अलग हो गया है, मतलब डिसमिस हो गया है। तो इसे भी हम यहाँ पे सही कर सकते हैं, क्योंकि अब हम यहाँ पे अपने WordPress को लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपली WordPress को भी लॉगिन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं करता हूँ W P login dot P H P, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने WordPress का यूज़र नेम और पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है। अब यहाँ से लॉगिन में कर देता हूँ। अब लॉगिन करने के बाद दोस्तों हम अपने WordPress में अंदर आ जाएंगे। WordPress को लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे प्लगइन्स में आना है और प्लगइन्स में आने के बाद दोस्तों आपको एक एक करके ये plugin को एक्टिवेट करना है, जितने भी प्लगइन्स हैं, ठीक है। अब जिस plugin से दोस्तों हमें प्रॉब्लम आ रही थी उस plugin को आपको अभी एक्टिवेट नहीं करना है। तो मैं यहाँ पे सिंपली एक एक करके सबसे पहले मैं एलिमेंटर को यहाँ पे एक्टिवेट कर देता हूँ, क्योंकि एलिमेंटर से ही मैंने वेबसाइट को डिज़ाइन किया हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ दोस्तों, अब मैंने यहाँ पे एलिमेंटर को एक्टिवेट कर दिया है, तो मेरी वेबसाइट जैसे पहले थी वैसे हो जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ से इसे वेबसाइट को ओपन करता हूँ। अब मैं यहाँ पे देखता हूँ डिज़ाइन कैसे हो गया। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों कि अब डिज़ाइन कैसे आ गया, जैसे हमने वेबसाइट का डिज़ाइन किया हुआ था वैसे यहाँ पे डिज़ाइन करके आ गया है, जैसे हमने वेबसाइट बनाई हुई थी, ठीक है, क्योंकि एलिमेंटर से ही हमने वेबसाइट को डिज़ाइन किया हुआ है। अब यहाँ पे मैं इसे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन को भी एक्टिवेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसको भी मैं एक्टिवेट कर देता हूँ, इन्वेटो को भी यहाँ पे मैं एक्टिवेट कर देता हूँ, ठीक है। जितने भी प्लगइन्स हैं आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, जिस plugin से प्रॉब्लम थी उस plugin को हम यहाँ पे लास्ट में एक्टिवेट करेंगे, या तो आप उस plugin को डिलीट कर सकते हैं, उसके बाद रीएक्टिवेट आपको करना है। यहाँ पे सबसे पहले मैं जो बाकी plugin थे मेरे उनको मैं यहाँ पे एक्टिवेट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे ऑलमोस्ट मेरे सारे plugin क्या हो गए, एक्टिवेट हो गए। तो मैं अब यहाँ पे अपनी वेबसाइट को देखता हूँ कि यहाँ पे कोई डिज़ाइन में कोई दिक्कत आ रही है नहीं आ रही। अगर आपको वेबसाइट में कोई दिक्कत नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, इस plugin को डिलीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे हेडर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। जो मेन्यू होता है मेन्यू में हमारे यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है, तो वो किसकी वजह से आ रहा था यहाँ पे हेडर फुटर के। तो मैं इसे भी एक्टिवेट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। इसमें देखते हैं कि प्रॉब्लम आ रही है नहीं आ रही है। तो यहाँ पे दोस्तों इस plugin को मैंने एक्टिवेट किया था, यहाँ पे फिर से मुझे क्या आ गया, नोटिफिकेशन आ गया, ठीक है। तो इस plugin में दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम है, इस plugin को मैं यहाँ से फिर से Deactivate कर देता हूँ, इसको डिलीट ही मैं यहाँ से कर देता हूँ, ठीक है। इस plugin को मैं डिलीट यहाँ से कर देता हूँ। ठीक है, सिंपली मैंने ये plugin को डिलीट कर दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों इस plugin को हमें दोबारा एक्टिवेट करना होगा क्योंकि उस plugin में यहाँ पे प्रॉब्लम थी। तो दोस्तों I hope you कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करके आपको अपनी वेबसाइट में जो प्रैक्टिकल एरर होता है उसको कैसे आपको सही करना है। तो दोस्तों आप भी अपनी वेबसाइट को सिंपली कर सकते हैं, आपके पास सिर्फ सी पैनल का एक्सेस होना चाहिए तो भी आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे ठीक कर पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई, वीडियो से दोस्तों अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।